हेलो दोस्तों, मैं Sikandar Prajapati आ गया हूं आप लोगों के लिए लेकर एक नई क्लासेस, एक्सेल से संबंधित नई वीडियोस, नई क्लासेस। दोस्तों आज की वीडियो में और आज की क्लासेस में मैं आपको एक्सेल में चार्ट बनाना सिखाऊंगा, जो कि दोस्तों बहुत ही आसान है, बहुत ही इजी प्रोसेस है, बहुत ही आसान है। और आप भी इस वीडियो को अंत तक देखने के बाद स्वयं ही चार्ट बना पाइएगा किसी भी डेटाबेस पे। ठीक है, कोई भी डेटा रहे, आपको यदि उस पर चार्ट बनाना हो तो आप बहुत ही आसानी से इस वीडियो को देखने के बाद बना पाएंगे। तो आइए प्रोसेस की तरफ बढ़ते हैं। उससे पहले यदि आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो फटाफट हमारे इस चैनल को Subscribe कर दीजिए, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए और ऐसे ही वीडियो का notification आपको बराबर मिलता रहेगा यदि आप हमारे चैनल को Subscribe करते हैं, जो कि टोटली एडुकेशनल बेस्ड है। ठीक है दोस्तों, तो आइए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। मैंने एक छोटा सा डेटा लिया है दोस्तों, हमारे मैंने आपको एग्जांपल के तौर पे दिखाने के लिए एक छोटा सा डेटा लिया है। हवाई एयरवेज इंटरनेशनल का डेटा है, डेस्टिनेशन है, फर्स्ट क्लास है, बिजनेस क्लास है, इकोनॉमी क्लास है। ठीक है दोस्तों, ये हमारा डेटा है। हम इस पर क्या करेंगे, चार्ट बनाकर आपको दिखाएंगे। सबसे पहले मैं आपको एक छोटी सी चीज़ दिखाता हूँ। यदि हमें हमारे पास बड़ा डेटा है, यदि हमें किसी नंबर को रिप्लेस करना हो तो कैसे करेंगे, बहुत ही आसान है दोस्तों। सबसे पहले हम क्या करेंगे, कंट्रोल आर प्रेस करेंगे। सॉरी दोस्तों, कंट्रोल आर नहीं, कंट्रोल एच प्रेस करेंगे रिप्लेस के लिए। और हमें जो भी नंबर रिप्लेस करना है हम यहाँ पे फाइंड what में लिखेंगे। जैसे हमें 1000 जो नंबर है इसको रिप्लेस करना है 1200 से, 1200। ठीक है दोस्तों, यदि हम रिप्लेस ऑल करते हैं तो देखिए 1000 जहाँ जहाँ है पूरा रिप्लेस हो गया, 1200 में कन्वर्ट हो जाएगा। यदि हम एक एक करेंगे तो यहाँ पे देखिए रिप्लेस, देखिए रिप्लेस, रिप्लेस ऑल किया, जो 1000 था वो क्या हो गया, कन्वर्ट होके 1200 में कन्वर्ट हो गया। इजीली इजी प्रोसेस है। कंट्रोल एच हमारे पास ऑप्शन आ जाएगा, हम किसी भी नंबर को चाहेंगे तो यहाँ से हम रिप्लेस कर सकते हैं। फाइंड करना है तो देखिए यहाँ से हम लोग उस नंबर को फाइंड कर सकते हैं।
ट्वेल्व हंड्रेड है, फाइंड नेक्स्ट, देखिए पहला यहाँ पे है, दूसरा वहाँ पे है, तीसरा यहाँ पे। तो हम लोग इससे इसका यूज़ करके किसी भी नंबर को फाइंड कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो हमने दो दो चीज़ सिखाई। यदि हमें किसी नंबर को बड़ी डेटा में से फाइंड आउट करना है तो कंट्रोल एच प्रेस करेंगे, जो कि शॉर्टकट की है, तो वहाँ पे हम लोग फाइंड कर पाएंगे। यदि रिप्लेस करना है तो सेम है, कंट्रोल एच प्रेस करेंगे और रिप्लेस में जाएंगे, फाइंड what में जो चीज़ हमें रिप्लेस करना है वो लिखेंगे, जिस नंबर को रिप्लेस करना है वो लिखेंगे, और जिस नंबर से रिप्लेस करना है, सपोज वन थाउजेंड है, वन थाउजेंड टू हंड्रेड करना है, तो आप रिप्लेस ऑल करेंगे तो रिप्लेस ऑल हो जाएगा। वन बाई वन करना चाहेंगे तो रिप्लेस पे क्लिक करते जाएंगे तो वन बाई वन होते जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो ये था हमने छोटी चीज़। अब हम सीखेंगे कि हमें यदि चार्ट बनाना हो तो चार्ट कैसे बनाएंगे। सबसे पहले हमारा जो डेटा है उसको हम सेलेक्ट कर लेंगे। जो भी डेटा रहेगा दोस्तों फुल हम क्या करेंगे, इसको सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद हम क्या करेंगे, उसके बाद हमारे पास एक ऑप्शन दिखेगा इंसर्ट। इंसर्ट में जाएंगे, देखिए यहाँ पे कॉलम चार्ट बोल के ऑप्शन है। ठीक है, कॉलम चार्ट पे क्लिक करेंगे और हमें ऑप्शन मिलेगा two D, three D, cylinder, बहुत सारे ऑप्शंस हैं एज पर ओन रिक्वायरमेंट। हमारे रिक्वायरमेंट के हिसाब से हम उसको सेलेक्ट करेंगे, हम टू डी सेलेक्ट करेंगे। ठीक है दोस्तों, ये देखिए ये हमारा जो है वो सेम पेज में आ गया। यदि हमें इसे दूसरे पेज में करना है तो मूव चार्ट, देखिए यहाँ पे हमारा एक ऑप्शन दिख रहा है, वो कहाँ है, डिज़ाइन में। मूव चार्ट पे क्लिक करेंगे और हमें न्यू चार्ट पे कर देंगे, न्यू चार्ट। ओके, ये देखिए हमारा नए पेज में हमारा ये चार्ट वन बोल के आ गया, न्यू पेज में आ गया। ठीक है दोस्तों, अब हम क्या करेंगे, हमारा देखिए ये आ गया, हमारा चार्ट नेक्स्ट पेज में आ चुका है और हमारा डेटा जो है वो शीट वन में है। चार्ट वन में हम लोग चार्ट बना रहे हैं तो चार्ट हमारा देखिए आ गया है एक पेज में। ठीक है, अब हमें इसे डिफरेंट डिफरेंट वे में सजाएंगे। कैसे सजाएंगे आइए देखते हैं। प्रोसेस बहुत ही आसान है दोस्तों, वीडियो को शुरू से लेके अंत तक देखिएगा तभी आप समझ पाइएगा, वीडियो स्किप एकदम मत करिएगा। और एक बात दोस्तों, देखने के बाद एक बार इसको खुद के सिस्टम में, खुद के लैपटॉप में, खुद के कंप्यूटर में, यदि डेस्कटॉप हो कुछ भी हो, तो आप वहाँ एक बार प्रैक्टिस जरूर करिएगा। यदि आप प्रैक्टिस नहीं करिएगा तो आप भूल जाइएगा, यदि आप प्रैक्टिस करिएगा तो आपका पूरा क्लियर हो जाएगा, नेक्स्ट टाइम के लिए आपकी मेमोरी में सेट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो एक बार प्रैक्टिस जरूर करिएगा। तो अब हम क्या करेंगे, यदि हमें डेटा रेंजेस में ऐड करना, डेटा रेंजेस जो है उसको यदि यहाँ ऐड करना है तो हम कैसे ऐड करेंगे, आइए प्रैक्टिकली करके देखते हैं। एक एक करके हम चीज को सीखेंगे। सबसे पहले हम क्या करेंगे, चार्ट जो है उसको हम सेलेक्ट कर लेंगे। ठीक है दोस्तों, चार्ट हमने सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद हमारे पास एक ऑप्शन दिखेगा लेआउट, ये देखिए लेआउट पे हमने क्लिक किया। लेआउट पे क्लिक करने के बाद डेटा लेबल्स बोल के एक ऑप्शन हमें दिखेगा, कहाँ है देख लीजिए, डेटा लेबल्स। डेटा लेबल्स का हमारा एक ऑप्शन मिला और हम यहाँ क्या करेंगे, यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन है, हम यहाँ पे करेंगे आउटसाइड एंड। हमने आउटसाइड एंड पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद देखते हैं क्या होता है, क्या चेंजिंग आती है। हमने किया और जो हमारा डेटा था, जो रेंज था, वो देखिए हमारे इसके टॉप में आ गया, जो कि पहले नहीं था, है कि नहीं? तो जो कि पहले नहीं था, तो हमने डेटा लेबल्स में गया, इनसाइड कर देंगे तो देखिए इनसाइड हो गया। लेकिन हम अच्छा, थोड़ा सा अच्छा दिखने के लिए हम लोग आउटसाइड एंड करेंगे, एकदम ऊपर में टॉप में ये उस बार जो जो ग्राफ है उसके जस्ट ऊपर में दिखेगा। तो ये पहले नहीं था, जो कि अभी आया है। तो हम लोग देखिए वन बाई वन करके क्या करेंगे, इसको सजाएंगे ताकि हम जिसे भी ये चार्ट भेजें वो इजीली समझ पाए। ठीक है दोस्तों, तो आइए आगे बढ़ते हैं। अब हमें क्या करना है, यदि हमें चार्ट का टाइटल, जैसे हम कोई भी टॉपिक हम पढ़ते हैं तो उसके ऊपर एक टाइटल होता है, उस टाइटल से हमको समझ में आता है कि ये इसके अंदर जो कंटेंट है किस संबंध में है, तो टाइटल से ही सब कुछ पता चलता है। तो टाइटल भी हमें यदि ऐड करना हो तो हम कैसे ऐड करेंगे, तो बहुत ही आसान ऑप्शन है दोस्तों। हम क्या करेंगे, लेआउट में जाएंगे। हमारा चार्ट पूरा सेलेक्टेड है, याद रखिएगा हमें चार्ट सेलेक्ट करके ही जो काम करना होगा करना पड़ेगा। तो हमने चार्ट को सेलेक्ट किया, लेआउट ऑप्शन में गए और देखिए हमें एक ऑप्शन दिखेगा चार्ट टाइटल, ये देखिए, इस पर हम क्लिक करेंगे और हमें एबव चार्ट करना है, मतलब चार्ट के ऊपर में टाइटल हमेशा ऊपर में होता है, तो हमने एबव चार्ट किया और हमारा एक ऑप्शन आ गया, एडिट का ऑप्शन आ गया। हम यहाँ पे लिख सकेंगे, तो हम यहाँ पे लिख देंगे चार्ट का नाम, जो भी चार्ट का नाम रहेगा हम यहाँ क्या करेंगे, लिख देंगे। आइए लिखते हैं चार्ट का नाम, हम क्या देते हैं, हवाई एयरवेज इंटरनेशनल। इंटरनेशनल। फिर क्या होगा, जिसे भी हम भेजेंगे वो समझ पाएगा कि ये किस बेस पे इसका जो टाइटल है हवाई एयरवेज इंटरनेशनल का है, तो वो फट से समझ जाएगा। समझने में आसानी होगी, जिसे भी हम भेजेंगे वो फट से समझ जाएंगे, चार्ट के माध्यम से ही वो समझ जाएंगे कि डेटा क्या है, क्या क्या है, पूरा डिटेल्स समझ जाएंगे। और उसके बाद हमारे पास तो रोड जो डेटा है वो तो है ही है। ठीक है दोस्तों, तो हमने दो चीज़ सीखा, डेटा रेंज ऐड करना और टाइटल ऐड करना। अब हम सीखेंगे, हमें यहाँ पे दो एक्सिस देंगे। हम लोगों ने पढ़ा है कि एक्सिस होता है, मतलब एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस। ग्राफ में, ग्राफ पेपर जब हम लोग ग्राफ बनाते थे तो उसमें हम लोग देखते थे कि एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस बोल के कुछ मेंशन रहता था। तो हम लोग भी क्या करेंगे, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस देंगे। यदि हमें देना हो तो कैसे देंगे, सबसे इजी ऑप्शन है, बहुत ही आसान है, ध्यान से देखिएगा वीडियो को, सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप आपकी क्लियर हो जाएगी।
सबसे पहला हम लोग क्या करेंगे, चार्ट को फुल्ली सेलेक्ट करेंगे। अभी देखिए हमारा यहाँ सेलेक्ट है लेकिन नहीं होगा, हमें चार्ट को सेलेक्ट करना पड़ेगा। अब हमने चार्ट को सेलेक्ट किया, उसके बाद हम क्या करेंगे, लेआउट ऑप्शन में जाएंगे। कहाँ जाएंगे दोस्तों, लेआउट ऑप्शन जो ऑलरेडी सेलेक्टेड है, हमें मैक्सिमम सारे ऑप्शन इसी में मिल रहे हैं, तो लेआउट ऑप्शन में जाएंगे। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, हमें एक ऑप्शन दिखेगा चार्ट टाइटल के जस्ट बगल में एक्सिस टाइटल्स, इसको हम क्लिक करेंगे और हम क्या करेंगे, पहला जो ऑप्शन दिख रहा है हॉरिजॉन्टली एक्सिस टाइटल है ना, देखिए ये वाला हॉरिजॉन्टली हम क्या करेंगे, इसको क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही देखिए आ गया। एक्सिस टाइटल पे क्लिक करेंगे और प्राइमरी हॉरिजॉन्टल एक्सिस जो टाइटल है उसको हम सेलेक्ट करेंगे और हमें एक ऑप्शन दिखेगा टाइटल बिलो एक्सिस, इस पर क्लिक करेंगे। ये देखिए हमारा यहाँ पे, अब हम यहाँ कर, क्या करेंगे, इसका नाम दे देंगे। हमने नाम दे दिया इसको एक्स एक्सिस, ठीक है। अब हम एक्स एक्सिस हो गया और हमें वाई एक्सिस भी देना है, तो प्रोसेस से मैं लेआउट पे क्लिक करेंगे, एक्सिस टाइटल पे जाएंगे और इस बार वर्टिकली एक्सिस टाइटल करेंगे। उसके बाद जो ऑप्शन दिखेगा हमें रोटेट टाइटल, रोटेट टाइटल पे क्लिक करेंगे। ये देखिए अब हम क्या करेंगे, इसको सेलेक्ट करके यहाँ पे वाई एक्सिस दे देंगे, ठीक है दोस्तों। तो हमने एक्सिस टाइटल सेट करना भी सीख लिया। अब आगे हम लोग क्या सीखेंगे, आइए देखते हैं। लेजेंड का यदि पोजीशन चेंज करना हो, लेजेंड जो है, यदि लेजेंड क्या होता है, ये वाला जो देख रहे हैं वो लेजेंड है। यदि हमें इसका पोजीशन चेंज करना हो तो हम कैसे करेंगे, पहले पहले हम चार्ट को सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद लेजेंड ऑप्शन हमें दिख रहा है लेआउट में, इसको हम क्लिक करेंगे और अपने अकॉर्डिंग इसको हम सजा लेंगे। हमें जहां चाहिए हम उसे अपने अकॉर्डिंग सजा लेंगे। ठीक है, हम इसे रखते हैं सो लेजेंड एट टॉप। ये देखिए हमने टॉप में रखा, अपने अकॉर्डिंग हम इसे सजा लिए। ठीक है, हमने टॉप में रखा। हम चाहें इसके फॉन्ट को भी हम चेंज कर सकते हैं। अब यहाँ पे आए, देखिए होम में आए और यहाँ पे हमने इसको ये वाला फॉन्ट दिया। ये देखिए अब इसके साइज को हम इंक्रीज भी कर सकते हैं। ये देखिए ठीक है, हमने इसको थोड़ा सा बड़ा कर लिया या इसके फॉन्ट को चेंज कर दिया, इसी को रहने देते हैं। तो ये हमारा, हम इसे एक लाइन में लाते हैं, इसके साइज को थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं, इसको हम 8 कर लेते हैं, तो हमारा ये एक लाइन में आ गया। ठीक है दोस्तों, तो ये हो गया। अब हम क्या करेंगे, देखिए हमारे यहाँ पे आ गया है, तो हमने लीजेंड को अपने अकॉर्डिंग सजा लिया। उसके बाद हमें क्या करना है, यदि चार्ट में हमें ये डेटा वैल्यू, ये जो दो, ये जो सीट वन में हमारा डेटा है, यदि हमें चार्ट में भी शो कराना है तो हम कैसे कराएंगे? तो कैसे कराएंगे, बहुत ही आसान है, आइए प्रैक्टिकली करके देखते हैं, है कि नहीं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, चार्ट को सेलेक्ट करेंगे। हमारा ये देखिए चार्ट, इसके पहले हमारा चार्ट सेलेक्ट नहीं था, लेकिन अभी हमारा चार्ट सेलेक्ट है। चार्ट सेलेक्ट होने के बाद हम क्या करेंगे, लेआउट में जो ऑप्शन है उस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद हमें एक ऑप्शन दिखेगा डेटा टेबल, ये देखिए डेटा टेबल है, डेटा टेबल पे क्लिक करेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे एक ऑप्शन हमें दिखेगा show data table, show data table पे क्लिक करेंगे और हमारा डेटा देखिए यहाँ पे शो होने लगेगा, है कि नहीं। जो यहाँ पे था वो देखिए यहाँ पे शो कर रहा है, है ना। और भी आसानी होगी हमारे मैनेजमेंट को इस चीज को समझने के लिए, समझने में, और हम जिसे भेजेंगे वो बहुत ही आसानी से ये देखकर समझ पाएगा कि स्टेटस क्या है, सारी चीज़ें उसको बहुत आसानी से समझ में आएगी, है कि नहीं दोस्तों। तो चार्ट का यही फायदा होता है। ठीक है दोस्तों, तो और भी कुछ हम इसमें करेंगे, आइए देखते हैं क्या करते हैं। तो यहाँ तक I hope कि एकदम क्लियर ही होगा, और भी क्लियर हो जाएगा जब आप इसको प्रैक्टिस करेंगे सेम डेटा में स्वयं अपने घर में, बहुत ही आसान हो जाएगा, एकदम क्लियर हो जाएगा दोस्तों। तो आइए और एक चीज सीखते हैं। यदि हमें, हमने सीखा डेटा वैल्यू को यदि हमें यहाँ पे ऐड करना हो चार्ट में तो कैसे ऐड करेंगे, वो चीज हमने सीखा। अब हमें सीखना है यदि हमें रो और कॉलम में यदि स्विच करना हो, दोनों के बीच में स्विच करना हो तो हम कैसे करेंगे। चार्ट को सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद हमारे पास एक ऑप्शन, अब लेआउट नहीं, हमारे पास एक डिजाइन का ऑप्शन है। उसके बाद डिजाइन का ऑप्शन है, डिजाइन का ऑप्शन के बाद हमें दिखेगा स्विच रो एंड कॉलम। करके देखते हैं क्या होता है, प्रैक्टिकली करने से, करके देखने से और भी ज़्यादा समझ में आता है। तो प्रैक्टिकली आइए करके देखते हैं। डिजाइन में एक ऑप्शन मिलेगा हमें switch and row, switch row and column पे क्लिक करते हैं। ये देखिए और भी सुंदर हो गया है ना दोस्तों। तो ये क्या हो गया, रो और कॉलम के अकॉर्डिंग देखिए ये सेलेक्ट हो गया और भी देखने में ये अट्रैक्टिव हो गया है ना। तो दोस्तों चार्ट बनाने का यही फायदा होता है कि जो भी चीज़ है बहुत आसानी से समझ में आता है उसके डिटेल्स में के बारे में, और उसके बाद तो उसको और भी मतलब एकदम चीज़ को बहुत ही आसान कर देता है, आप बहुत ही आसानी से समझ पाते हैं। ठीक है दोस्तों, हमने आपको पहले ही बताया यदि हमें लीजेंड का फॉन्ट साइज चेंज करना हो तो बहुत ही आसानी से देखिए मैंने इसको चेंज करके दिखाया था आपको, यहाँ से एक अल्जेरियन करके दिखाया था, तो आप अपने अकॉर्डिंग इसको कर सकते हैं, बहुत ही आसान है। ठीक है दोस्तों, और एक तो ये था हमारा चार्ट प्रिपेयर। तो हमने देखिए बहुत ही आसानी से कैसे एक छोटे से डेटाबेस लेके उस पर मैंने आपको एक चार्ट बनाकर दिखाया। बहुत ही आसान है दोस्तों, आप इसको एक बार प्रैक्टिकल करिएगा, आपका कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर हो जाएगा, आपको चीज़ बहुत अच्छी तरीके से समझ में आएगी और नेक्स्ट टाइम आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। आप इसी वीडियो के बाद चार्ट बनाना समझ जाएंगे, चार्ट बनाना सीख जाएंगे। आप एक्सेल में किसी भी डेटाबेस का आप चार्ट आसानी से बना पाइएगा। और ये हम लोग मेन डेटा में जाते हैं और यहाँ भी कुछ चीज़ सीखते हैं। क्या चीज़ सीखेंगे, यदि हमें शॉर्ट करना हो, शॉर्ट मतलब दोस्तों सजाना हो, तो देखिए हम कैसे सजा सकते हैं। देखिए तो ये हमने डेटा को सेलेक्ट कर लिया, डेटा को हमने सेलेक्ट कर लिया और हमने क्या किया, हमारा जो होम ऑप्शन है उसी में रहना है। और सेलेक्ट करने के बाद हमारा एक ऑप्शन मिलेगा हमें डेटा। डेटा में जाएंगे, देखिए शॉर्ट। शॉर्ट का मतलब क्या होता है, असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में किसी भी चीज को सजाना। तो यदि आपको असेंडिंग और डिसेंडिंग में सजाना हो तो आप देखिए यहाँ पे सजा सकते हैं। ए टू जेड है ऑर्डर वाइज, यदि आप जेड टू ए करना चाहते हैं, ये देखिए ये नंबर है इसलिए नहीं हो रहा है, तो ए टू जेड है। देखिए ये इसको मैं सेलेक्ट करता हूँ, ठीक है। अब इसको मैं ए टू जेड है, अब हमें क्या करना है, जेड टू ए करना है। देखिए शॉर्ट करना है, मैं आपको यहाँ बताता हूँ, ए बी सी, ठीक है दोस्तों। अब हमें क्या करना है, इसको शॉर्ट करना है, तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। अब देखिए ए टू जेड है, ए टू जेड था तो क्या था, ए बी सी। यदि हमें शॉर्ट करना है मतलब जेड टू ए करना है तो देखिए सी सबसे टॉप में चला जाएगा। ओके, ये देखिए सी बी ए आ गया, मतलब ये हो गया। तो शॉर्ट करने का इन शॉर्ट मतलब यही होता है कि आपको असेंडिंग डिसेंडिंग, बड़ा से छोटा, छोटा से बड़ा, आपको जैसे चाहे आप उसको अपने अकॉर्डिंग सजा सकते हैं।
ठीक है दोस्तों, तो आप शॉर्ट भी बहुत ही आसानी से कर पाएंगे। शॉर्ट का मतलब होता है कि असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में आपको किसी भी चीज़ को यदि सजाना हो तो आप बहुत ही आसानी से सजा पाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो आज की वीडियो में मैंने आपको बताया चार्ट कैसे बनाते हैं एक्सेल किसी भी डेटाबेस पे। तो दोस्तों आ, आशा करते हैं कि आपको काफ़ी अच्छे तरीके से चार्ट बनाना समझ में आया होगा, कैसे चार्ट बनाते हैं आप बहुत अच्छे तरीके से समझ पाए होंगे। और हाँ दोस्तों, एक बात मैं फिर से कहना चाहूँगा कि हम बताते ज़रूर हैं, लेकिन आप सीखिएगा तभी जब आप उस चीज़ को प्रैक्टिकल करके देखिएगा। सेम डेटाबेस में जैसे मैंने बताया है आप वैसे ही प्रैक्टिस करिए ना, आपको कोई बहुत बड़ा डेटा की जरूरत नहीं है। आप सेम चीज़ सेम डेटा पे आप एक बार प्रैक्टिस करके देखिएगा, प्रैक्टिकल करिएगा तो चीज़ आप और भी ज़्यादा आपके समझ में आएगी और आप बहुत ही आसानी से बड़े डेटा में भी आप चीज़ को इम्प्लीमेंट कर पाइएगा। तो दोस्तों बस यही बात है, यही रिक्वेस्ट है आप लोगों से कि वीडियो शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा और ऐसे ही वीडियोस के notification पाने के लिए यदि आपने हमारे चैनल को नहीं Subscribe किया तो फटाफट यूट्यूब पर जाएं और Sikandar Prajapati Computer Classes को फट से चैनल को Subscribe कर लीजिए, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करके हमें बताइए कि हमारा क्लासेस आपको कैसा लगता है और हमारे क्लासेस से कुछ सीखते हैं या नहीं। तो दोस्तों एक बार फिर कहेंगे कि प्रैक्टिस जरूर करिएगा, प्रैक्टिस करके आप हमें, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखकर बताइएगा कि आपने चार्ट बना पाया या नहीं। ठीक है दोस्तों, तो आज की वीडियो में बस इतना ही। फिर मिलते हैं, फिर मिलेंगे अगले क्लासेस में कुछ नई चीज़ों के साथ। तब तक के लिए thank you, thank you दोस्तों।